हेलो फ्रेंड्स, मैं विवेक राही आपका स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel Avengers of SSC maths पर। तो आज हम लोग simple interest का पार्ट सिक्स देखेंगे, जिसमें हम लोग पार्ट सिक्स में हम लोग सी एच एस एल दो हज़ार उन्नीस के क्वेश्चन, सी एच एस एल दो हज़ार उन्नीस के क्वेश्चन और सी पी ओ दो हज़ार उन्नीस के क्वेश्चन को देखेंगे। ठीक है, चलिए बिना देरी के क्वेश्चंस को स्टार्ट करते हैं। 140 नंबर, जैसा कि 130 नंबर तक हम लोग अलग अलग वीडियो में, पांच वीडियो में हम लोग पढ़ लिए थे। ठीक है, तो अगर आप लोग वो नहीं देखे होंगे वीडियो तो आपसे रिक्वेस्ट करते हैं कि पहले वो वीडियो देख लीजिए ताकि एक कॉन्सेप्ट डेवलप हो जाए, उसके बाद आगे बनाने में और भी आसानी होगी। ठीक है, चलिए कह रहा है 140 नंबर, ए ने अपने मित्र बी को 31 दिसंबर 2007 को 2000 रुपये की राशि इस शर्त पे उधार दी कि वह इस राशि को एक वर्ष बाद 8% के साधारण ब्याज के साथ वापस कर देगा। हालांकि ए ने राशि को 1 जुलाई 2008 को ही वापस करने के, के स्थिति में आ गया, उससे बी को कितनी राशि वापस करनी होगी। ठीक है, तो 2000 रुपये राशि लिया 8% पे। अब एक चीज़ देखेंगे हम कि 31 दिसंबर को लिया 2007 को, यानी उसका जो इंटरेस्ट है वो चालू कब से हो गया, 1 जनवरी 2008 से चालू हो गया उसका इंटरेस्ट लेना, और वो फाइनली 1 जुलाई को दे दिया, यानी इकतीस जून तक, सॉरी तीस जून तक, तीस जून तक 2008 तक उसने पूरा वहाँ तक उसका इंटरेस्ट लगा होगा और 1 जुलाई को उसने वापस कर दिया होगा। यानी टोटल अगर कैलकुलेट करें तो जनवरी से जून टोटल 6 मंथ ही उसका इंटरेस्ट लगता है। ठीक है, 6 मंथ मतलब आधा साल, आधा साल मतलब जो 8% इंटरेस्ट देना है अब वो घट के कितना हो जाएगा, मात्र 4% रह जाएगा। ठीक है, चलिए बस इसी को कैलकुलेट कर लेना है। तो इतना तो समझ में आ गया आपको इससे कि 6 मंथ के लिए यानी आधा साल के लिए इंटरेस्ट लगेगा, तो पूरे साल के लिए अगर 8% तो आधा साल के लिए 4%, यानी 2000 का 4% कैलकुलेट करेंगे तो 80 रुपया, और 2000 तो प्रिंसिपल देगा ही, साथ में 80 रुपया इंटरेस्ट, यानी टोटल आंसर कितना हो जाएगा 2080। ठीक है, आगे बढ़ते हैं हम लोग। 115 कह रहा है ए ने ए ने एक ए ने अपने मित्र बी को 31 दिसंबर 2011, 31 दिसंबर 2011, फिर से वही बात कि 1 जनवरी 2012 से इसका स्टार्ट हो जाएगा इंटरेस्ट लगना, को 3000 रुपये इस शर्त पर इस शर्त पर उधार ली कि वह इस राशि को एक वर्ष के बाद 15% साधारण ब्याज से लौटाएगा। हालांकि ए 31 अगस्त 2012 को ही ये राशि लौटाने की स्थिति में आ जाता है, तो बी को कितनी राशि लौटानी होगी। ठीक है, 31 अगस्त 2012 यानी 31 अगस्त 2012 तक अगर करेगा तो 1 जनवरी से लेकर पूरा अगस्त तक टोटल कितना महीना होगा, 8 मंथ होगा। 8 मंथ मतलब क्या हुआ, two by three years, two by three years का मतलब अगर 15% ब्याज पूरे साल के लिए लग रहा है तो टू बाई थ्री यानी 8 मंथ के लिए कितना लगेगा, तो 8 मंथ के लिए लगेगा 10%। अब यहाँ से सिंपल निकाल सकते हैं कि 3000 रुपये का 10% पे अगर इंटरेस्ट निकालेंगे तो वो हो जाएगा 300 रुपये, यानी 300 रुपये इंटरेस्ट और 3000 प्रिंसिपल, टोटल कितना देगा वो 3300 रुपया दे के पूरा अपना उधार जो है चुकता कर लेगा। ठीक है, होप सो आपको समझ में आ रहा होगा। तो यहाँ तक मेरा C G L C H S L दो हज़ार उन्नीस के क्वेश्चन खत्म होते हैं, बहुत कम ही क्वेश्चन पूछे गए थे। अब आते हैं हम लोग सी पी ओ के क्वेश्चन पे, देखिए ध्यान से।
कह रहा है पंद्रह हज़ार रुपये की एक राशि का कुछ भाग बारह प्रतिशत प्रति वर्ष तथा शेष भाग दस प्रतिशत प्रति वर्ष की साधारण ब्याज से निवेश किया गया। यदि दो वर्षों के अंत में कुल ब्याज तैंतीस सौ चौवालीस रुपये है तो दस प्रतिशत प्रति वर्ष की दर से कितना निवेश किया होगा। दो वर्ष के लिए है तैंतीस सौ चौवालीस चौवालीस रुपये, यानी एक वर्ष का अगर निकालेंगे तो तैंतीस सौ चौवालीस डिवाइडेड बाई टू करेंगे तो ये कितना हो जाएगा सोलह सौ बहत्तर, यानी सोलह सौ बहत्तर टोटल मिल रहा है। अगर दस परसेंट का देखेंगे तो पंद्रह हज़ार का दस परसेंट कितना होगा पंद्रह सौ, और अगर बारह हज़ार का देखेंगे तो पंद्रह हज़ार का बारह परसेंट कितना होगा अठारह सौ। इसको सिंपली हम लोग एलिगेट कर सकते हैं, एलिगेशन करेंगे तो ये और ये एक सौ बहत्तर, ये एक सौ बहत्तर और ये हो जाएगा एक सौ अट्ठाईस, ठीक है। और अगर एक बार कट करें हम तो ये हो जाएगा सिक्सटी फोर, या चार से कट करें तो ये हो जाएगा बत्तीस और ये हो जाएगा फोर्टी थ्री, यानी थर्टी टू और फोर्टी थ्री ये दोनों यूनिट को अगर कैलकुलेट करें तो टोटल सेवेंटी फाइव यूनिट की वैल्यू जो है क्वेश्चन के अकॉर्डिंग दी गई है पंद्रह हज़ार, ठीक है। सेवेंटी फाइव यूनिट की वैल्यू अगर पंद्रह हज़ार है तो हम कह सकते हैं क्या कि एक यूनिट की वैल्यू कितनी है दो सौ है, एक यूनिट की वैल्यू दो सौ। तो अब क्या पूछ रहा है कि दस परसेंट पर कौन सी राशि, कितनी राशि दी गई, तो दस परसेंट पर कितना राशि दिया गया है टोटल बत्तीस राशि यहाँ दिया गया है दस परसेंट पे, तो बत्तीस यूनिट गुण multiplied by two hundred comes to चौंसठ सौ रुपये, यानी सिक्सटी फोर हंड्रेड रुपीज़ दस परसेंट पे दिया गया होगा और पंद्रह हज़ार में से सिक्सटी फोर घटाएंगे तो उतनी राशि बारह परसेंट पे दी गई होगी। या तैंतालीस का अगर गुना दो सौ कर देंगे तो ये भी कितना हो जाएगा आठ हज़ार छः सौ जो आएगा वो बारह परसेंट पे दिया गया होगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग। कह रहा है पंद्रह हज़ार छः सौ रुपये की एक राशि का कुछ भाग सात प्रतिशत प्रतिवर्ष तथा शेष भाग नौ प्रतिशत प्रतिवर्ष की दर से साधारण ब्याज की दर से निवेश किया जाता है। यदि तीन वर्षों के अंत में कुल ब्याज सैंतीस सौ अड़तीस रुपये है तो सात प्रतिशत की दर से कितनी राशि निवेश की गई थी, ठीक है। तीन वर्षों के अंत में सैंतीस सौ अड़तीस, तो एक वर्ष के अंत में कितना हो जाएगा, अगर सैंतीस सौ अड़तीस को अगर नॉर्मली तीन से डिवाइड कर देते हैं, ठीक है, तो ये हो जाएगा बारह चार छः, बारह सौ छियालीस, ये हो जाएगा बारह सौ छियालीस, ठीक है, वन टू फोर सिक्स, ठीक है। अब देखिए अगर सात परसेंट निकालते हैं ये one five six double zero का, ठीक है, सेवन परसेंट, तो ये हो जाएगा आपका सात छः बयालीस, नाइन और टेन, वन ज़ीरो नाइन टू, ठीक है। और अगर नौ परसेंट निकालते हैं तो ये हो जाएगा नाइन परसेंट हो जाएगा आपका वन फोर ज़ीरो फोर, ठीक है, ये हो जाएगा। अब यहाँ से सिंपल एलिगेट कर सकते हैं, इसको एलिगेट कीजिएगा तो ये आ जाएगा आठ पाँच एक एक सौ और वन फिफ्टी एट, और ये हो जाएगा फोर फाइव वन, वन फिफ्टी फोर। और अगर एक बार इसको कट करेंगे तो ये हो जाएगा seventy nine is to seventy seven. Seventy nine is to seventy seven को अगर दोनों को मिला के कैलकुलेट करेंगे तो ये हो जाएगा एक सौ छप्पन यूनिट। एक सौ छप्पन यूनिट की वैल्यू अगर क्वेश्चन के according one five six double zero दी गई है यहाँ पे, ठीक है, तो ये कितना हो जाएगा, एक यूनिट की वैल्यू हो जाएगी हंड्रेड। तो अगर यहाँ पे ये सात परसेंट वाला वैल्यू था, ये नौ परसेंट वाला वैल्यू था, अगर सात परसेंट वाला देखें तो हो जाएगा सेवेंटी नाइन हंड्रेड, अगर नौ परसेंट वाला देखें तो हो जाएगा सेवेंटी सेवन हंड्रेड। अब किसका पूछ रहा है यहाँ, सात परसेंट का पूछ रहा है, तो seventy nine hundred is the correct answer. ठीक है, आसान सा क्वेश्चन था, बहुत आसान सा क्वेश्चन था। आगे बढ़ते हैं हम लोग। वन हंड्रेड एटीन कह रहा है ए ने बी से दो वर्षों के लिए आठ प्रतिशत साधारण ब्याज पर ऋण लिया तथा ब्याज सहित इस ऋण का भुगतान इतने रुपए किया। ठीक है, ब्याज के सहित, तो दो वर्षों में आठ परसेंट से टोटल हो जाएगा सोलह परसेंट और हंड्रेड परसेंट तो प्रिंसिपल अमाउंट होगा, यानी टोटल मिश्रधन कितना हो जाएगा, इतना जो है वो एक सौ सोलह परसेंट का वैल्यू हो जाएगा। तो ऋण की ली गई राशि यानी प्रिंसिपल पूछ रहा है तो हंड्रेड परसेंट का वैल्यू कितना होगा, इसको कैलकुलेट करना होगा। ठीक है, इसको कैलकुलेट करने पे ये आना चाहिए, ये कट जाएगा पच्चीस और ये इतना one six five four double zero. ठीक है, ऑप्शन डी। ठीक है, आगे बढ़ते हैं हम लोग। नेक्स्ट कह रहा है आठ प्रतिशत प्रति वर्ष साधारण ब्याज की एक राशि कितने वर्षों में सात बटा पाँच गुना हो जाएगी। सात बटा पाँच गुना मतलब पाँच से सात होना, पाँच से सात होना मतलब कितना परसेंट का राइज, दो बटा पाँच गुने सौ यानी चालीस परसेंट का राइज। चालीस परसेंट का राइज होने के लिए आठ परसेंट के अनुसार कितना साल लगेगा, टोटल फाइव ईयर्स लगेगा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। कह रहा है दस हज़ार दो सौ रुपये की एक राशि तीन वर्षों के में अंशतः आठ प्रतिशत प्रति वर्ष और शेष छः प्रतिशत प्रति वर्ष साधारण ब्याज पर की दर से निवेश की जाती है। यदि कुल ब्याज इक्कीस सौ चौबीस रुपये है तो छः प्रतिशत की राशि कितनी होगी। ठीक है, इक्कीस सौ चौबीस रुपये जो है वो तीन साल में है, तो अगर एक साल का कैलकुलेट करेंगे तो हो जाएगा seven zero eight rupees. Seven zero eight rupees अगर एक साल का बात है, आठ परसेंट के अकॉर्डिंग अगर देखेंगे एक साल में दस हज़ार दो सौ का तो कितना हो जाएगा आठ सौ सोलह, और अगर छः परसेंट के अनुसार देखेंगे तो हो जाएगा छः सौ बारह, और इसको अगर माइनस करेंगे यहाँ से तो ये हो जाएगा नाइन्टी सिक्स और एक सौ आठ, that is equal to बारह अट्ठानवे और बारह नवा एक सौ आठ, एट इस टू नाइन के रेशियो में, यानी टोटल सत्रह यूनिट की वैल्यू कितनी है, सत्रह यूनिट की वैल्यू है one zero two double zero. ठीक है, और सत्रह यूनिट की वैल्यू अगर इतनी है तो एक यूनिट की वैल्यू कितनी हो जाएगी छः सौ, और एक यूनिट की वैल्यू छः सौ, तो पूछ किसका रहा है छः परसेंट वाला, यानी इसका पूछ रहा है, यानी नौ यूनिट का वैल्यू पूछ रहा है, तो nine into six hundred is equal to नौ चक चौवन सौ। ठीक है, आसान सा क्वेश्चन था, वही एलिगेशन वाला क्वेश्चन है, और इस तरह के जो भी क्वेश्चन है एलिगेशन से आराम से बन जाते हैं, तो उसी को अप्लाई कीजिएगा। आगे बढ़ते हैं, कह रहा है दर 8.25 प्रतिशत प्रति वर्ष साधारण ब्याज पर तीन वर्षों के लिए इतना रुपए का निवेश किया जाता है, ब्याज की राशि क्या होगी। ठीक है, ब्याज की राशि पूछ रही है, पूछ रहा है। ठीक है, आठ पूर्णांक दो बटा पाँच यानी आठ पूर्णांक एक बटा आठ पूर्णांक आठ सॉरी आठ पॉइंट टू फाइव को एट पूर्णांक एक बटा चार लिख सकते हैं। आठ पूर्णांक एक बटा चार मतलब आठ चौके बत्तीस एक तैंतीस बटा चार परसेंट कह सकते हैं इसको, यानी टोटल दो लाख चौंसठ हज़ार रुपये का तैंतीस बटा चार परसेंट से के हिसाब से तीन वर्षों में वैल्यू क्या होगा, ये एस आई क्या होगा, ये निकाल सकते हैं। ये पी हो गया, ये आर हो गया, ये टी हो गया, डिवाइडेड बाई हंड्रेड, ठीक है, पी आर टी बाई हंड्रेड। और इसको सिंपल कैलकुलेट कर लीजिए, ये दोनों कट जाएगा और ये कट जाएगा, इससे फोर कट जाएगा, सॉरी एक और ज़ीरो है यहाँ पे, तो ये कितना हो जाएगा six six zero, six six zero into thirty three यानी ninety nine, that is equal to six five three four zero, option number A, ठीक है। या इसको यूनिट डिजिट से भी कैलकुलेट कर सकते थे, इतना ये करने का ज़रूरत नहीं था। जैसे थ्री थ्री ज़ा नाइन और नाइन सिक्स ज़ा नौ छक चौवन, यानी नाइन सिक्स ज़ा फिफ्टी फोर होता है, यूनिट डिजिट फोर आ रहा है। और इसमें देखेंगे तो यूनिट डिजिट आठ छः और चार और दो और चार है, तो चार वाला ही आंसर होगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, और ये हमारा लास्ट क्वेश्चन होगा। कह रहा है किसी समय में एक राशि आठ प्रतिशत प्रति वर्ष साधारण ब्याज से दोगुनी हो जाती है। आठ प्रतिशत प्रति वर्ष से कोई भी दुगनी हो जा रही है, यानी दुगनी होने का मतलब क्या हुआ, हंड्रेड परसेंट वो खुद का था और प्लस हंड्रेड परसेंट अलग से इंटरेस्ट मिल रहा है उसको, तो कितना हो जाएगा, हंड्रेड परसेंट इंटरेस्ट हो रहा है आठ परसेंट प्रति वर्ष के हिसाब से, तो टोटल कितना हो जाएगा, साढ़े बारह ईयर्स हो जाएगा क्या, साढ़े बारह साल, ठीक है। होप सो दोस्तों आपको समझ में आया होगा आज का सेशन। और इसके बाद एक एक पार्ट और रह जाता है जिसमें वैरायटी क्वेश्चन जो Pinnacle में दिए हुए हैं उसकी चर्चा करेंगे हम लोग। तो आज के लिए धन्यवाद, और प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा एक बार, पूरे वीडियोस को पार्ट वन से लेके पार्ट सिक्स तक बढ़िया से देख लीजिए ताकि प्रीवियस ईयर के सारे क्वेश्चंस आपके कंप्लीट हो जाएं। और अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर कीजिएगा ताकि उन्हें भी फ़ायदा हो। और अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक्स एंड सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। Thank you so much, have a nice day.